हेलो दोस्तों, Village Barbies कहानी के दूसरे भाग में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपने पिछले भाग में देखा, यहाँ सारे बच्चे रॉकेट में बैठ जाते हैं चांद पर जाने के लिए और यहाँ सारे बच्चे रॉकेट में बैठे हुए हैं और हवा में उड़ रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। <laughs> उड़ना उड़ना आसमान में उड़ना। <laughs> अरे राहुल, अब बताओ आगे क्या करना है, हम कहाँ पर जा रहे हैं, जल्दी से बताओ, मुझे तो बहुत ही टेंशन हो रही है। अरे सोनम, ये कैसा बेहुदा सवाल है। हाँ, क्या मतलब कहाँ पर जा रहे हैं? हम चांद पर जा रहे हैं और क्या, इसलिए तो मैंने ये रॉकेट बनाया है। देखो तो हम कहाँ पहुँच गए। अरे वाह, हम स्पेस में पहुँचने वाले हैं। अरे बाप रे, देखो सोनम, हम तो स्पेस में पहुँच गए। देखो हमारी पृथ्वी तो पीछे निकल गई, जल्दी देखो इधर आओ। अरे वाह, कितना सुंदर है ये सब, जल्दी आओ सोनम, जल्दी आओ, देखो तो जरा। क्या सच में? रुको रुको मैं देखती हूँ। अरे वाह, कितना सुंदर है ये सब, कितना अच्छा दिख रहा है, ये तो हमारी पृथ्वी है। अरे हाँ सोनम, लगता है आज हम चांद पर जरूर पहुंचेंगे। ये वाह। अरे सोनम देखो देखो, कितनी दूर चली गई पृथ्वी, हम कितने दूर आ गए हैं। पहली बार अपने गांव से हम बाहर निकले, <laughs> वो भी हम तो स्पेस में आए हैं ना। <laughs> बहुत ही ज्यादा लकी है। अरे चिंकी, वो देखो, वो जो चमक रहे वो सब क्या है? स्टार्स है, है ना? वाह, मैं तो पहली बार देख रही हूँ। देखो राहुल, कितना अच्छा दिख रहा है सब। <laughs> सितारे सितारे, <laughs> वाह वाह, <laughs> चांद पे जाना जाना। <laughs> वाह। तुम्हें पता है चिंकी, मेरी मम्मी बोल रही थी कि जो दुनिया से चला जाता है ना, वो आसमान में आकर सितारा बन जाता है और हमेशा चमकता है। देखो तो यहाँ पर कितने सारे सितारे हैं। <laughs> मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ ये सब देखकर, कितना सुंदर है सब। अरे हाँ सोनम, तुम सही कह रही हो, कितना प्यारा दिख रहा है सब। <laughs> पता नहीं हम चांद पर कब पहुँचेंगे। हो चलो, सब मैंने सेट कर दिया है, अब हम चांद पर पहुंच जाएंगे, हमें पता चल जाएगा कि चांद करीब आ गया है। चलो देखूं तो मैं भी। अरे हाँ, कितना अच्छा दिख रहा है, आज मेरा सपना पूरा हो जाएगा चांद पर जाने का। <laughs> और हम सब बहुत ही ज़्यादा फेमस हो जाएंगे। मैं तो बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। देखो चिंकी, हम चांद पर जाने वाले हैं। <laughs> हम तो वहाँ पर जाकर वापस नहीं आएंगे, वहाँ पर तो हमें स्कूल भी नहीं जाना पड़ेगा और डांट भी नहीं पड़ेगी मम्मी की। क्यों? वैसे भी मम्मी तो हमेशा डांटती रहती है। हाँ, लेकिन खाना खाने के लिए हम मम्मी के घर पे आ जाया करेंगे, है ना? <laughs> क्यों चिंकी? <laughs> तुम भी तो सोनम। अरे लेकिन दोस्तों, हम तो घर पर कुछ भी बताकर नहीं आए हैं, सब परेशान हो रहे होंगे। अरे हाँ, ये बात भी है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं मम्मी को सब समझा दूंगा। <laughs> सबसे पहले मैं चांद से होकर तो आ जाऊं। अरे हाँ राहुल, तुम सही कह रहे हो, सॉरी बोल देंगे मम्मी से और काम हो जाएगा। <laughs> अरे बाप रे श्याम, वो देखो, वो क्या है? ये तो एकदम रेनबो जैसा दिख रहा है, कितना सुंदर है। वाह, कितना प्यारा है। हाँ रेनबो रेनबो, देखना देखना है।
वाह रेनबो, बाहर जाना, बाहर जाना है, है बाहर, आ, आ, बचाओ बचाओ बचाओ। सोनम सोनम, अरे शामी तुम क्या कर रहे हो? चलो हटो वहां से, यहाँ पर आ जाओ, नीचे आ जाओ। और यहाँ पर सारे बच्चे बैठकर चांद पर जाने की बातें कर रहे हैं। अरे वाह, यहाँ पर कितना अच्छा लग रहा है, है ना दोस्तों? मुझे तो बहुत ही मजा आ रहा है। वैसे राहुल, हमें चांद पर पहुंचने में कितना टाइम लगने वाला है जरा बताओ तो, मुझे बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट हो रही है, हम कब पहुंचेंगे वहाँ? <laughs> बताओ ना प्लीज। अरे सोनम, इतने जल्दी थोड़ी ना पहुंच जाएंगे। चलो चलो देखते हैं हम कहाँ पर पहुंचे हैं अभी। अरे वाह, देखो तो कितना बढ़िया नज़ारा है बाहर का। ये सब तो हम जिंदगी में कभी भी नहीं देख पाते, लेकिन आज मैंने ऐसा काम कर ही दिखाया। <laughs> मैं तो सच में एकदम ग्रेट हूँ। कितना सुंदर नज़ारा है, है ना? और फिर तभी यहाँ पर श्याम को छीछी लग जाती है। हे हे छीछी आई, छीछी आई, हे बाथरूम बाथरूम जाना, bathroom Sonam Chinki bathroom bathroom जाना है, बाथरूम। अरे अरे नहीं, शाम को तो यहाँ पर भी छीछी आ गई। अब तो ये सारा स्पेसशिप गंदा कर देगा। अब हम क्या करें चिंकी, जल्दी देखो। अरे हाँ, हमें कुछ करना पड़ेगा। राहुल चलो चलो राहुल को बोलते हैं। अरे अरे राहुल देखो देखो, शाम को छीछी आई है। अरे हाँ राहुल जल्दी कुछ करो, देखो शाम को छीछी आई है। हो, उसमें इतने घबराने वाली क्या बात है, मैंने सारा इंतजाम किया है। अरे अरे श्याम, तुम चिंता मत करो, ठीक है ना? मैंने यहाँ पर एक टॉयलेट भी बनवाया है, जाओ यहाँ से राइट ले लेना, वहाँ पर एक टॉयलेट है, ठीक है ना? है टॉयलेट टॉयलेट, ये ये <laughs> कहाँ कहाँ, हाँ टॉयलेट, <laughs> छी छी करना, छी छी करना। और यहाँ पर श्याम टॉयलेट के अंदर जाने लगता है। हाँ अच्छा टॉयलेट, अच्छा टॉयलेट। <laughs> हाँ टॉयलेट कर लिया। <laughs> अरे वाह राहुल, तुम अचानक से इतने समझदार कैसे हो गए आखिर? तुमने तो यहाँ पर टॉयलेट भी बनवाया, तुम तो सच में बहुत ही जीनियस हो। <laughs> तब क्या सोनम, तुम्हें नहीं पता मैं कितना ज्यादा जीनियस हूँ। तुम लोगों की तरह थोड़ी ना कि दिमाग ही नहीं रखता हूँ साथ में। हैं? अरे तुम क्या बोल रहे हो? थोड़ा तारीफ क्या करो, तुम तो चने के झाड़ पर चढ़ जाते हो, हटो। अरे वाह कितना सुंदर पत्थर, ये तो यहीं आ रहा है। हाँ अरे ये तो यहीं आ रहा है। अरे नहीं, अरे दोस्तों जल्दी आओ, देखो देखो ये पत्थर यहीं पर आ रहा है, जल्दी आओ, देखो हम इससे टकराने वाले हैं। राहुल जल्दी आओ, जल्दी आओ। अरे नहीं, अरे तुम क्या बोल रही हो, चलो देखता हूँ। अरे नहीं, ये तो एस्ट्रॉइड है, ये तो यहीं पर आ रहा है। अरे मुझे जल्दी से यहाँ से स्पेसशिप लेकर जाना पड़ेगा, वरना इससे हम टकरा जाएंगे। अरे नहीं, चलो जाता हूँ, जल्दी से कंट्रोल करता हूँ। अरे नहीं, पता नहीं हम यहाँ पर कैसे आ गए। ये थोड़ा इधर, अरे हो जाओ हो जाओ, जल्दी से हो जाओ भाई। अरे नहीं, अरे हाँ अभी थोड़ी देर में हम यहाँ से निकल जाएंगे। जल्दी जल्दी राहुल, जल्दी जल्दी, यहीं पर आ रहा है, जल्दी करो। हाँ जल्दी करो, जल्दी करो। अरे नहीं, वो तो यहीं पर आ रहा है, जल्दी करो। अरे नहीं, हम टकराने वाले हैं। अरे नहीं, अरे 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 नहीं, हम टकरा गए। अरे अरे नहीं, अब हम नहीं बचे, हम तो मारे गए हैं। अरे हे, हे। अरे देखो तो इन लड़कियों का ओवर एक्टिंग तो खत्म ही नहीं होता है, कितनी बड़ी ड्रामेबाज है, इनको देखकर तो मुझे हंसी आ रही है। <laughs> अरे तुम लोग भी ना कितने बड़े ड्रामेबाज हो। अरे हमें तो कुछ भी नहीं हुआ है, हम तो एकदम ठीक है। वाह। अरे हाँ तुम सही कह रही हो, लेकिन श्याम कहाँ पर, वो तो दिखाई नहीं दे रहा है। अरे हाँ श्याम कहाँ पर गया? और यहाँ पर श्याम टॉयलेट में से बाहर निकलने लगता है। हे, हे, टॉयलेट गंदा, टॉयलेट गंदा, टॉयलेट गंदा है, है। और यहाँ पर टक्कर की वजह से श्याम के ऊपर पूरा टॉयलेट पेपर गिर जाता है। हे, हे, सोनम सोनम चंकी है। हो, हो, अरे श्याम को तो देखो, अरे श्याम कोई बात नहीं, हो, देखो तो कैसे टॉयलेट पेपर से नहा कर आया है। <laughs> देखो श्याम को देखो, अरे श्याम को देखो, <laughs> श्याम को तो देखो। और फिर तभी यहाँ पर लाल बत्ती जल जाती है। अरे ये क्या है, ये क्या हुआ है? टॉयलेट पेपर गंदा गंदा, हट हट, गंदा टॉयलेट पेपर। अरे ये क्या, ये तो लाल बत्ती जल गई। अरे इसका मतलब है हम चांद के करीब पहुंच गए हैं। अरे वाह दोस्तों मुबारक हो, चलो चलो देखते हैं देखते हैं, चांद यही कहीं पर है, चलो देखते हैं। अरे कहाँ पर है चांद, चलो पीछे वाली खिड़की से देखता हूँ। अरे वाह मुझे तो बहुत ही ज्यादा खुशी हो रही है, चलो देखता हूँ। अरे वाह दोस्तों ये देखो हम चांद के पास आ गए हैं, जल्दी आओ जल्दी आओ, मेरा सपना सच हो गया। क्या हमें भी दिखाओ, हमें भी दिखाओ। अरे वाह चलो चलो देखते हैं। अरे वाह, अरे हटो तो मुझे भी देखने दो। वाह कितना सुंदर है ये चांद। <laughs> अरे वाह कितना प्यारा है, चलो चलो चलते हैं वहां पर, मैं तो बहुत खुश हूँ ये।
अरे वाह चलो चलो मैं जल्दी से लैंडिंग करने के लिए सेटिंग कर देता हूँ। अरे वाह आज मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, ये बस हो गया।
अरे वो देखो हम बस पहुंचने वाले हैं चांद पर।
अरे हाँ हम बस थोड़ी देर और हम पहुँच जाएंगे।
ये दोस्तों इसके आगे की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you for watching.